नमस्कार दोस्तों सभी का स्वागत है हमारा चानल एडमिशन आला पर और हम देखेंगे इस वीडियो में कि जो कोटाज होते हैं इस वीडियो में अगले वीडियो में हम सेप्रेट बात करेंगे स्पॉट राउंड पर तो इस वीडियो में स्रिफ हमारी ये जो क्या होते हैं जो वीडियो में देखते हैं कि ये क्या चीज़े है तो चलिए जल्दी से इस वीडियो में हम ये करेंगे और दूसरे वीडियो में हम डिटेल चर्चा करेंगे कि स्पॉट राउंड क्या होते हैं वो में मुद्दा है हमारे इस वीडियो क्योंकि ये जो कोटा से उसके अडिमिशन प्रोसेसर लगबख मतलब चली है वो चलती रही है उसमें कुछ आदी हो चुके कोई कॉलेजम अडिमिशन हो भी चुके होगे तो फिर ये थोड़ा सा ल महस एंस्टिटूट लेवल पर होते हैं घ्यो के ठ्रूटी नहीं होते हैं उनको इंस्टूशन को तो इसको सेपरेट देने के जरूरत ने हैं लेकिन हो समझनेकर थे लिए उसको सेपरेट दे यह ये सारे जो ये है प्रकारे ये management सुपरनिमरी सब इसमें आता है institutional quota ही सभी को कहते है लेकिन उसमें कौन-कौन सी seats या फिर उनके quota होते हैं वो हम देखेंगे इस वीडियो तो सबसे पहला सभी को पता है जो है कि management quota हम मोलते हैं पहले तो आप ये समझ लीजिएगा कि कोई भी जो admission institute level पर होता है मतलब college उसे करता है तो उसको institutional quota ही कहते हैं institutional seats ही कहते हैं अब उसमें जो management quota जो बोलते हैं उसको भी institutional quota ही बोलते हैं और अगर आप brochure में देखेंगे information brochure में जो rule की books है आपके admission की तो उसमें भी उन्होंने कहा होगा कि institutional quota ऐसा ही शब्द होगा ना कि management quota ऐसा होगा institutional level की जो seats है उनको ही हम management seats बोलते हैं तो जो management seats है जनरली वो हम महारास्टा के अगर बात करें तो जिस college को अगर अगर बोलते हैं तो आप इतना समझ लीजेगा कि जो कोई अगर बोलता है आप को institutional level quota और अगर आप management quota बोलते हैं तो दोनों एक ही है आप उसमें वो गलत मत कीजिएगा दूसरी बात करते हैं कि उसमें भी और भी कुछ seats होते हैं मतलब किसी college में किसी एक branch के लिए 60 का उनका intake है हम जिसे intake कहते हैं seats कहते हैं आप लोग उसे बोलते हैं कि कितनी seat है बरबन है तो अकर 60 seat है तो कुछ को college क्या करता है हमारी जो सिखर समस्ता है या फिर उनका जो भी सिखर समस्ता है या फिर जिससे भी उनका अप रोल मिलता है तो उस body से वो application करते हैं हर साल और हर साल एक कुछ supernumerary seat होती जैसे कि उनको हम PIO कहते है, OCI कहते है, CWC कहते है, NRI कहते है चो यह भी seat होती है इसके साथ-साथ और भी JKSS होते है जो कि government बरता है, JNK quota होता है जो government बरता है EWS भी अब supernumerary quota है लेकिन वो cap round से भरे जाती है तो उसको हम इसमें include नहीं करेंगे institutional quota में, institutional quota में उनको ही include करेंगे जिसके admission institute level पर होते है तो यह जो PIO, OCIC, WCNR है उनके admission भी institutional level पर होते है उनको supernumerary quota हम कहते है ठीक है तो आपके आप समझ में आया होगा कि जो management हम quota हम बो आप समझ लीजेगा उसके बाद है कि कोई कोई बोलता है after cap round seats या फिर कोई बोलेगा आपको against cap round seats या फिर कोई मतलब इसका मतलब यही है सिधा-सिधा कि cap round खतम होने के बाद जितनी भी seats बचती है, cap की वो seat चली जाती है institutional level round के लिए institutional level के लिए उसके लिए alux admission procedure और जो हम spot round की जब बात करेंगे आगले हुडे में तो detail चर्चा उसमें करेंगे कि seats खाली रहने के बाद क्या procedure है, आपको उसे कैसे ये करना पड़ता है क्योंकि उसमें आपका थोड़ा सा confusion fees के बारे में भी होता है, आगले स्राड़ पे उसमें भी चर्चा करेंगे हम, तो generally आपको सिर्फ यही में clear करना चाहता हो कि ये seat अलग-अलग होती है, institutional level पर ही भरी जाती है, लेकिन उनका quota अलग-अलग हता है, आपको सिर्फ समझना एक उद्देश है इस वीडियो का, तो admission कैसे होते हैं इनके, थोड़ा सा उसके बारे में भी पता करने है कि हम कौशिश करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर मैं institutional quota आप separate नहीं दूँगा क्योंकि उसमें ही आता है, तो management quota जिसे हम बोलते हैं, कोई लोग उसे institutional quota बोलेंगे, इसमें आप गल्लत ना कीचिएगा, तो management quota की बात करे हैं हम तो management quota college भरता है, आपको जिस college में आपको interested हो, आप उस college को आपको संपर करना पड़ता है, उनको application करना पड़ता है, college, आपका जो cap का application है, उसके अलावा आपको college को अलग सा application करना पड़ता है, और college को भी एक कुछ standard procedure दी है, government ने, उसके आनुसार उनको admission देना होता है, एक simple rule है, management quota का, लेकिन ये college करता है, तो आपको college को contact करना होगा, supernumerary quota की हम बात करें, तो जैसे कि PIO, OCIA, CIWSC, NRA जैसे से seat भरी जाती है, तो admission के लिए उनको भी अलग सा application करना पड़ता है, CT sale के यहाँ पर, CT sale ने उनका एक बार application confirm कर दिया, तो फिर direct वो जिस college में चाहते हैं, उस college में admission वो लोग करते हैं, उनका PCM पर, बारवी के PCM पर detail आपको उसके बाद पता करना था हो, कभी उस पर detail चर्चा हम करेंगे, तो चलिए इसका भी एक comment हमने दे दिया आपको, थोड़ा सा idea आपको मिल गया होगा, दूसरी बात है कि कैसे होते अपर क्या प्राउंड के सिट, जैसे कि मैंने का इस video में आप थोड़ा सा स्रीप information लेंगे, अगले video में हम detail चर्चा करेंगे, तो यहाँ पर मैं बताना चाहत हो कि क्या प्राउंड के बाद जो भी vacancy रहेगी, college को आपको application करना होगा, उसके बाद merit list आएगी, college admission merit से दिया जाएगा, और कोई-कोई college ऐसे बात है कि spot round भी आवजित करेंगे, आपको application के प्रकार है, उसके फीज कितनी लगती है, तो दोस्तों आपके मन में जो सवाल है, और करेक्ट है, तो जो आप बोलते हो management quota, वहाँ पर आपको पता है कि फीज कितनी होती है, कैसी होती है, वो उसके बारे में आपको college को contact करो, आप college वेले आपको बताएंगे कि फीज कित बाद जो CWGC होते हैं, उनके लिए फीज नॉर्मल होती है, जो आपको college को fee cap में, वहीं fee CWGC होती है, जैसे कि मैंने कहा, अगर आपको जरुरत पड़ी है, तो हम डीटेल जर्चावस पर करेंगे, लेकिन सिर्फ आप जयान लेजिएगा, का fee का funda क्या है, और जो capitation fee है, पिर बाकी की fee हो सकती है, management को टा में, आप college से उसके लिए संपर कर सकते है, अब आते हैं, आपकी जो after cap round के seats है, तो वहाँ पर जितनी fees regulator, fees regulating authority जो होगी, उस-उस college के लिए, तो उस उनने जो मंजूर किये, वही fees आपको भरनी पड़ती है, मतलब जो cap round में open के लिए जो fees है वह आपको fees भरनी पड़ेगी, after cap round, अगर आप private college में try कर रहे हैं, तो category का फाइदा वहाँ पर नहीं मिलेगा, आपको पूरी fees भरनी पड़ेगी, लेकिन अगर आप government college में try करोगे इस seat के लिए, तो हो सकता कि आपको वहाँ पर ये स्वीधा मिले, मतलब fee की स्वीधा मिले free ship scholarship आपको वहाँ पर ले पाओगे, लेकिन अगर आप इस round में private college में आडमेशन लेता हो, तो याद रखे, आपको free ship scholarship नहीं मिलेगी, और fees भी आपको पूरी भरनी पड़ेगी, open के जितनी, तो थोड़ा सा idea आपको आजाए इस video को अदर की, बहुत प्रकार के क्या, दोनो आपे फिर मिलेंगे किसी ने विडिमें तब तक के लिए, नमस्कार, थैंक्यू